Hi everyone, once again I am Pankaj Pandey और आज हम बात कर रहे हैं first flight बुक की class-10th की पहले lesson a letter to God के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। The house the only one in the entire valley, पूरी घाटी में एकांत यानी पूरी घाटी में एक ही घर, set on the crest of low hill, जो निचली पहाड़ी की चोटी पर, क्रेस्ट यानी चोटी होता है, जो निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। फ्रॉम दिस हाइट, इस ऊंचाई से, one could see the river, one यानी कोई, यानी कोई भी, कुड सी द रिवर, वो नदी को देख सकता था। And the field of ripe corn dotted with the flowers, and field of ripe corn यानी पके हुए मक्के के खेत को, डॉटेड विद द फ्लावर्स जो फूलों से ढके हुए हैं। That always promised a good harvest, जो हमेशा वादा करते हैं या हमें प्रदर्शित करते हैं या दिखाते हैं ए गुड हार्वेस्ट, अच्छी फसल का। यानी कि अगर पके हुए मक्के के खेत में हमें फूल ज़्यादा दिखाई देते हैं तो वो हमें ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा हमें प्रदर्शित करते हैं, प्रॉमिस करते हैं कि अच्छी फसल होगी। The only thing the earth needed, एक ही चीज़ जिसकी धरती को आवश्यकता थी, वाज ए डाउनपावर और एटलीस्ट ए शावर, एक मूसलाधार वर्षा, डाउनपावर यानी मूसलाधार वर्षा, और अथवा एटलीस्ट शावर अथवा एक बौछार, यानी धरती को एक बौछार या एक मूसलाधार बरसात की आवश्यकता थी। Throughout the morning Lencho, throughout the morning सुबह से ही, संपूर्ण सुबह यानी सुबह से ही, Lencho who knew his fields intimately, who knew जो जानता था, his fields अपने खेतों को, इंटीमेटली करीब से, यानी कि अब यहाँ तक समझे कि सुबह से ही लेंचो जो अपने खेतों को बहुत करीब से जानता था, हैड डन नथिंग, उसने कुछ भी नहीं किया था, else but see the sky towards the north east, उत्तर पूर्व में आसमान को देखने के सिवाय, यानी उत्तर पूर्व में आसमान को देखने के सिवाय पूरा सुबह से ही लेंचो ने कुछ नहीं किया था। Now we are really going to get some water women, अब अपनी महिला से बोलता है, पत्नी से बोलता है कि नाउ अब we are really going to get some water, हम वास्तव में कुछ पानी प्राप्त करने जा रहे हैं। The women who was preparing supper, महिला जो रात्रि का भोजन बना रही थी, रिप्लाइड उत्तर दिया, यस गॉड विलिंग, हाँ ईश्वर की इच्छा। The older boys were working in the field, बड़े लड़के खेत में काम कर रहे थे। While the smaller ones were playing near the house, जबकि छोटे बच्चे घर के करीब खेल रहे थे। Until the woman called to them all, जब तक कि महिला उन सभी को नहीं बुलाती। कम फॉर डिनर, रात्रि भोजन के लिए आओ। It was during the meal, <clears throat> रात्रि भोजन के दौरान, just as Lencho has had predicted, जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, big drops of rain began to fall, बड़ी बरसात की बूंदें गिरना प्रारंभ हो गई। इन द नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व में, ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स, बड़े माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स यानी बादलों के पहाड़ जैसे, यानी बड़े बादल कुड बी सीन अप्रोचिंग, आते हुए देखे जा सकते थे। The air was fresh and sweet, हवा बहुत ही ताज़ा और मधुर थी। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. The man went out, आदमी बाहर गया, फॉर नो अदर रीजन, किसी और कारण से नहीं, than to have the pleasure of feeling the rain on his body, अपने शरीर पर बरसात का आनंद अनुभव करने के लिए। प्लीजर माने सुख, खुशी, फीलिंग मतलब अनुभव करना, यानी कि बरसात का पानी का अपने शरीर पर सुखद अनुभव के अलावा किसी और रीजन से आदमी बाहर नहीं गया। एंड व्हेन ही रिटर्न, और जब वह वापस आया, ही एक्सक्लेम्ड, वह खुशी से चिल्लाया, these are not rain drops falling from the sky, यह बरसात की बूंदें नहीं हैं जो आसमान से गिर रही हैं। दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं। The big drops are ten cent, <clears throat> बड़े जो बूंदे हैं वह टेन सेंट हैं। And the little ones are five, और जो छोटे हैं वो पाँच के हैं।
કાર સાફ કરીએ એવા કારની તમારે વાતો કરી લ્યો.
With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers. With a satisfied expression, संतोषजनक संतुष्टि के साथ, यानी एक्सप्रेशन अभिव्यक्ति जो एक्सप्रेस भाव के साथ, विथ ए सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन संतुष्ट भाव से, <clears throat> ही रिगार्डेड द फील्ड, उसने खेत की तरफ नजर डाला, ऑफ राइप कॉर्न, पके हुए मक्के के, विथ इट्स फ्लावर, इसके फूलों के, यानी कि जो पके हुए मक्के फूल से लदे हुए थे उसके खेतों को वह संतुष्ट भाव से देखता है। Draped in a curtain of rain, जो ढक चुकी थी बरसात की बूंदों के चादर से। बट लेकिन सडनली अचानक a strong wind began to blow, एक तेज हवा बहना प्रारंभ हो गई। And along with the rain, और बरसात के साथ very large hail stones began to fall, बहुत बड़े ओले गिरने प्रारंभ हो गए। These truly did resemble new silver coins, अब ये वास्तव में नए चांदी के सिक्के जैसे प्रतीत हो रहे थे। The boys exposing themselves to the rain, बच्चे जो बरसात में भीग रहे थे, एक्सपोज करना अपने आप को दिखाना, यानी बारिश में भीग रहे थे, ran out to collect the frozen pearls, वो बाहर दौड़ कर आए इन फ्रोजन पर्ल्स को इकट्ठा करने, जमे हुए मोतियों को इकट्ठा करने के लिए, <clears throat> यानी जो ओले पड़ रहे थे उनको इकट्ठा करने के लिए। It's really getting bad now, अब यह वास्तव में बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड द मैन, आदमी ने चिल्लाया। I hope it passes quickly, मुझे उम्मीद है कि यह शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा, यह गुजर जाएगा। But it did not pass quickly, लेकिन it did not pass quickly, यह जल्दी से नहीं गुजरा। फॉर एन आवर, एक घंटे तक, the hail rained on the house, ओले बरसे कहाँ पर? घर पर, <clears throat> द गार्डन बगीचे में, हिल साइड पहाड़ियों में, द कॉर्न फील्ड मक्के के खेतों में, ऑन द होल वैली पूरी संपूर्ण घाटी में। द फील्ड वाज वाइट, खेत पूरे सफ़ेद हो गए थे, as if covered with salt, जैसे कि वह नमक से ढक गए हों। No not a leaf remained on the trees, पेड़ पर एक पत्तियाँ भी नहीं बची। The corn was totally destroyed, मक्का पूरी तरीके से नष्ट हो चुका था, बर्बाद हो चुका था। The flowers were gone from the plants, जो फूल थे वो पौधों से जा चुके थे, गिर चुके थे। Lencho soul was filled with sadness, Lencho का हृदय दुख से भर गया, उसकी आत्मा दुख से भर गई। <clears throat> When the storm had passed, जब तूफान गुजर गया, he stood in the middle of the field, तो अपने खेत के मध्य में खड़ा हुआ, and said to his sons, और बेटों से कहा, a plague of locust would have left more than this. A plague of locust यानी कि जो महामारी है लोकस्ट टिड्डों की, वो भी इससे अधिक छोड़ जाता। The hail has left nothing, लेकिन इन ओलों ने कुछ भी नहीं छोड़ा। This year we will have no corn, इस वर्ष हम लोगों के पास कोई भी अनाज, कोई भी मक्का नहीं होगा। That night was a sorrowful one, वह रात्रि एक दुख भरी थी। All our work for nothing, हमारा सब काम व्यर्थ हो गया, जीरो हो गया, शून्य हो गया, बेकार हो गया। There is no one who can help us, कोई भी नहीं है जो हमारी मदद कर सके। We will all go hungry this year, हम सभी इस वर्ष भूखे रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। But in the hearts of all who lived in the solitary house, but in the hearts of all, लेकिन सभी के हृदय में, who lived in that solitary house, जो उस अकेले घर में रहते थे, in the middle of the valley, उस घाटी के मध्य में, यानी उस घाटी के मध्य में अकेले घर में रहने वाले सभी के हृदय में, there was a single hope, एक ही उम्मीद थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, ईश्वर से मदद। <clears throat> डोंट बी सो अपसेट, बहुत अधिक परेशान मत हो। Even though this seems like a total loss, यद्यपि यह प्रतीत हो रहा है यह संपूर्ण नुकसान है, क्षति है। रिमेंबर, याद रखो, no one dies of hunger, कोई भी भूख से मरता नहीं है। वो आपस में बात कर रहे हैं। That is what they say, यही वह था जो वो लोग बात कर रहे थे। No one dies of hunger, कोई भी भूख से मरता नहीं है। ऑल थ्रू द नाइट, पूरी रात, संपूर्ण रात, Lencho thought only of his one hope, Lencho सिर्फ अपनी एक ही उम्मीद के बारे में सोच रहा था, द हेल्प ऑफ गॉड, ईश्वर की मदद।
हुज आइज, जिसकी आँखें, जिसकी दृष्टि, as he had been instructed, जैसा कि उसको समझाया गया था, निर्देशित किया गया था या बताया गया था, सी एवरीथिंग, सब कुछ देखती है। यानी कि जैसा कि लेंचो को बचपन में लोग सब बताते हैं एक दूसरे को कि भगवान की नज़र से कोई नहीं बचता, यानी वो यहाँ पे है कि जैसा कि लेंचो को बताया गया था कि उसकी आँखें सब कुछ देख लेती हैं, भगवान की आँखें। Even what is deep in one's conscience, वो भी देख लेती हैं जो किसी व्यक्ति के मन में है, चेतना में है। <clears throat> Lencho was an ox of a man, Lencho एक बैल जैसा था, यानी आदमी के रूप में बैल था। Working like an animal in the field, जो जानवरों की तरह खेत में काम करता था। But still he knew how to write, लेकिन फिर भी वह जानता था कि लिखा कैसे जाता है, यानी लिखना वह जानता था। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, एट डे ब्रेक, दिवस विश्राम के दौरान, दिन में जो विश्राम करते हैं उसके दौरान, he began to write a letter, उसने एक पत्र को लिखना प्रारंभ किया, which he himself would carry to town, जो वह स्वयं टाउन यानी कस्बे में ले जाएगा, and place in the mail, और पत्र पेटिका में डालेगा। It was nothing less than a letter to God, यह ईश्वर को पत्र था, यानी ईश्वर को पत्र से कम नहीं था, इसका मतलब यह ईश्वर को पत्र था। गॉड, भगवान, ही रोट, उसने लिखा, if you don't help me, यदि आप मेरी मदद नहीं करेंगे, my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा परिवार इस वर्ष भूखे रहेंगे। I need a hundred pesos, हमें सौ पीसोस की ज़रूरत है। अच्छा, ये पीसोस क्या है? ये करेंसी है, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ की करेंसी है, जैसे हमारे यहाँ रुपया होता है, अमेरिका में डॉलर होता है, वैसे ये करेंसी है पीसोस। तो क्या बोलता है कि my I need a hundred pesos in order to sow my fields, अपने खेतों को बुआई करने के लिए, अगेन पुनः, यानी अपने खेतों की पुनः बुआई करने के लिए, and to live until the crop comes, और जीवित रहने के लिए जब तक कि फसल हो नहीं जाती, आई नीड हंड्रेड पीसोज, मुझे सौ पीसोज की ज़रूरत है। बिकॉज द हेल स्टॉर्म, क्योंकि ओलो ने, बाकी आगे कहानी उसने लिखा था ओलो की। ही रोट टू गॉड, उसने लिखा to God on the envelope, envelope के ऊपर जैसे लिखते हैं ना पत्र, टू गॉड या टू जिसको भी भेजना होता है उसको लिखते हैं, तो इसने लिखा to God. Put the letter inside, उसके अंदर पत्र को रखा। Still troubled went to town, कठिनाइयों को सहते हुए वह कस्बे तक गया। At the post office, post office पर he placed a stamp on the letter, उसने पत्र पर एक टिकट चिपकाया, and dropped it into the mail box, और इसे मेल बॉक्स में डाल दिया। वन ऑफ द एम्प्लॉयज़, एक कर्मचारियों में से एक who was a postman जो पोस्टमैन था and also help at the post office और वह पोस्ट ऑफिस में भी मदद करता था। वेंट टू his boss अपने बॉस के पास गया लाफिंग हार्टली एकदम हृदय से, दिल से हंसते हुए and showed him the letter to God और उसे ईश्वर को पत्र दिखाया। Never in his career as a postman postman रहते हुए उसके पूरे कैरियर में, कार्यकाल में he had known this that address वह ऐसा कोई एड्रेस नहीं जानता था। द पोस्ट मास्टर जो पोस्ट मास्टर था ए फैट एक मोटा आदमी एमिएबल जो फ्रेंडली प्लीजेंट हंसनुमा पर्सनालिटी था, हंसनुमा व्यक्ति था एल्सो ब्रोक आउट लाफिंग वह भी खुल के तेजी से हंसने लगा। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली लेकिन लगभग तुरंत ही इमीडिएटली तुरंत ही ही टर्न सीरियस वह गंभीर हो गया and tapping the letter on his desk और पत्र को अपने डेस्क पर टैप करते हुए कमेंटेड यानी थपथपाते हुए कमेंटेड उसने बोला व्हाट फेथ क्या आस्था है? I wish I had the faith of the man शायद मेरी इच्छा है, काश मैं भी इतना आस्था रख पाता, विश्वास रख पाता। कैसा? Who wrote this letter जिसने ऐसा पत्र लिखा। यानी जिसने ऐसा यह पत्र लिखा, काश मैं भी वैसा आस्था रख पाता। Starting up a correspondence with God और पत्राचार करता भगवान के साथ। So in order not to shake the writer's faith in God so in order not to shake यानी कि विचलित ना हो राइटर्स फेथ लेखक का विश्वास इन गॉड यानी ईश्वर में। लेखक का ईश्वर में विश्वास विचलित ना हो, डगमगाए ना शेक मतलब हिलना होता है। ना हिले यानी डगमगाए ना। The post master came up with an idea post master के मन में एक विचार आया। <clears throat> आंसर द लेटर पत्र का उत्तर देते हैं। But when he opened it लेकिन जब उसने इसे खोला इट वाज एविडेंट यह उसमें प्रमाण था दैट टू आंसर इट की इसका उत्तर देने के लिए he needed something more than goodwill अच्छे विचारों के अलावा भी उसको कुछ की ज़रूरत है, यानी इंक एंड पेपर गुडविल अच्छी भावनाएँ, अच्छी इच्छाएँ इंक एंड पेपर के अलावा भी कुछ और चीज़ की ज़रूरत थी। But he stuck to his resolution लेकिन वह अपने विचार पर, सुझाव पर अडिग रहा, टिका रहा। He asked for money from his employees उसने अपने कर्मचारियों से पैसा मांगा। He himself gave part of his salary उसने अपने स्वयं के वेतन का एक हिस्सा दिया सैलरी का हिस्सा दिया। And several friends of his और उसके कई सारे मित्र were obliged to give something for an act of charity उस एक्ट ऑफ चैरिटी यानी दान के कार्य में हिस्सा लेने के लिए वे कृतज्ञ महसूस कर रहे थे।
It was impossible for him to gather together the hundred pesos, यह असंभव था कि सौ पीसोज वे सब इकट्ठा कर पाते। So he was able to send the farmer only a little more than half, अतः आधे से कुछ ज़्यादा ही वे लोग किसान को भेज सके। यानी कि वो सब लोग इकट्ठा किए तब पर भी सौ पीसोज नहीं हुए, आधे से ज़्यादा नहीं पचास से ज़्यादा वो लोग भेज दिए। He put the money in an envelope, उन्होंने पैसे को इन्वेलप में रखा। एड्रेस टू लेंचो, लेंचो का एड्रेस लिखा। एंड विथ इट, और इसके साथ a letter containing only a single word as a signature, एक सिग्नेचर के रूप में एक शब्द लिखा उस लेटर में, गॉड। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को Lencho came a bit earlier, Lencho थोड़ा जल्दी आया। देन यूजुअल, सामान्य जो समय पे आता था उससे थोड़ा जल्दी आया। To ask if there was a letter for him, यह पूछने के लिए उसके लिए कोई पत्र है। It was the postman himself, वह स्वयं पोस्टमैन ही था, who handed the letter to him, जिसने उसे पत्र को थमाया। वाइल द पोस्टमास्टर, जबकि postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, ऐसा अनुभव करते हुए एक आदमी का जिसने अच्छा कार्य किया हो, looked on from his office, अपनी ऑफिस से देख रहा था। यानी कि पोस्ट मास्टर जो था <clears throat> वो अपनी ऑफिस से इस भावना से, संतुष्ट भाव से कि मैंने एक अच्छा कार्य किया है, वहाँ से देख रहा था। Lencho showed not the slightest surprise, Lencho जरा सा भी आश्चर्य प्रकट नहीं किया ऑन सीइंग द मनी, पैसे को देखकर। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, इतना उसका विश्वास था। बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन वह क्रोधित हो गया। When he counted the money, जब उसने पैसे को गिना। God could not have made a mistake, ईश्वर कभी गलती नहीं कर सकता। Nor could he have denied Lencho, न कि उसने <clears throat> मना भी किया होगा जो लेंचो ने कहा है। व्हाट ही हैज़ रिक्वेस्टेड, यानी लेंचो ने जो उनसे प्रार्थना की है उसे डिनाई भी भगवान नहीं करेंगे। इमीडिएटली, तुरंत ही, Lencho went up to the window, Lencho खिड़की के पास गया। To ask for paper and ink, स्याही और पेपर मांगने के लिए, कागज मांगने के लिए। On the public writing table, सार्वजनिक लिखने वाले टेबल पर ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना प्रारंभ किया। With much wrinkling of his brow, अपनी भौहों को बहुत अधिक सिकोड़ते हुए। Caused by the effort he had to make to express his ideas, जो कि वह अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए प्रकट हो रहे थे। यानी कि जब वो विचार को प्रकट करने के लिए जो लिख रहा था उससे उसकी भौहें बहुत सिकुड़ रही थी। जैसे क्रोध में आदमी कोई कार्य करता है तो उसकी शरीर की, चेहरे की रंगत अलग हो जाती है, खुशी में करता है तो अलग हो जाती है। तो ऐसे वहाँ पे ही उसकी भौहें ज़्यादा ही सिकुड़ रही थी। व्हेन ही फिनिश, जब उसने समाप्त कर लिया, he went to the window, वह खिड़की के पास गया, टू बाई ए स्टैम्प, एक टिकट खरीदने के लिए, विच ही लिक्ड, जिसे उसने चाटा, एंड देन एफिक्स्ड, और उसके बाद चिपका दिया, टू the envelope, envelope के ऊपर, with a blow of his fist, अपने मुट्ठी के प्रहार से। यानी टिकट को लिया, थोड़ा सा चाटा, उसमें थूक लगाया और टिकट चिपका के मुट्ठी से प्रहार करके उसको चिपका दिया। The moment the letter fell into the mail box, जैसे ही मेल बॉक्स में पत्र गिरा, the post master went to open it, post master उससे गया खोलने के लिए। It said, उस पर लिखा था, गॉड, ईश्वर भगवान, of the money that I asked for, वह धन जो मैंने मांगा था, कहा था, ओनली सेवेंटी पीसोज रीच्ड मी, सिर्फ सत्तर पीसोज ही हम तक पहुँचे हैं, मुझ तक पहुँचा है। सेंड मी द रेस्ट, बाकी का भी भेज दीजिए, since I need it very much, क्योंकि इसकी आवश्यकता मुझे बहुत ज़्यादा है। बट लेकिन don't send it to me through the mail, लेकिन इस बार मेल से मत भेजना, पोस्ट से मत भेजना, because the post office employees, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी are a bunch of crooks, वह बेईमानों का, ठगों का समूह है। लेंचो, ऐसा नीचे लिखा लेंचो। यानी इस पत्र में आप देखेंगे दो चीज़ें समझ में आती है कि लेंचो का इतना भरोसा था कि उसने ईश्वर को पत्र लिखा और रिटर्न मिलने के बाद भी उसे कोई आश्चर्य नहीं हुआ। दूसरा चीज़ हमने ये देखा कि पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी अच्छे मदद के लिए आगे आए। तो आप इसको बार-बार देखिए, समझिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। जो ट्यूशन नहीं कर पा रहे हैं, पढ़ाई में दिक्कतें आ रही हैं, वो आराम से इसको गो थ्रू कर सकते हैं। Thank you.